दुनिया भर में फैल रही वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से लड़ने के लिए सभी देश अपने स्तर पर तमाम तरह के प्रयास कर रहे हैं। देश में कोरोना वायरस को देखते हुए जहां पहले 14 अप्रैल तक लॉकडाउन किया गया था, वहीं अब लॉकडाउन की सीमा बढ़ाकर 3 मई कर दी गई है। लॉकडाउन के इस दौर में भी कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या 24,500 के पार पहुंच गई है। वहीं 780 लोग कोरोना से अपनी जान गंवा चुके हैं। 3 मई को भारत में लॉकडाउन की अवधि खत्म होने वाली है। इसको लेकर मेडिकल जर्नल लुसेंट के editor in chief Richard Horton का कहना है कि भारत में लॉकडाउन को जल्द खत्म नहीं करना चाहिए। हाल ही में सामने आई कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि भारत में लॉकडाउन हटने के बाद कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी आएगी, लेकिन आगे जाकर जुलाई अगस्त के महीने में ये संक्रमण एक बार फिर अपने पैर पसार सकता है। इस संक्रमण का फैलना और ना फैलना दोनों ही नागरिकों पर निर्भर है, क्योंकि अगर लॉकडाउन के बाद नियमों को तोड़ा, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया गया तो नए मामले एक बार फिर से बढ़ते हुए देखे जा सकते हैं। आंकड़ों पर नजर डाली जाए तो फिलहाल भारत में संक्रमण का ग्राफ एक ही पॉइंट पर रुका हुआ है और अब धीरे-धीरे ग्राफ नीचे गिरेगा। हालांकि इसमें अभी कुछ हफ्ते और महीने लग सकते हैं, लेकिन ग्राफ नीचे गिर जाने के बावजूद भी अचानक से नए संक्रमण के मामले सामने आ सकते हैं। इन्हीं संक्रमण के मामलों को कोरोना वायरस का दूसरा दौर कहा जाएगा और आशंका ये है कि ये दूसरा दौर Monsoon में जुलाई के आखिरी हफ्ते या फिर अगस्त की शुरुआत में देखा जा सकता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि जब हम लोग सामान्य स्थिति की ओर वापस लौटेंगे तो हो सकता है कि संक्रमण के मामले फिर से बढ़ने लगे, क्योंकि चीन में भी कुछ ऐसा ही देखा जा रहा है। पाबंदियां हटने के बाद वहां फिर से कोरोना पॉजिटिव केस सामने आ रहे हैं। अगर आपको आंकड़ों के लहजे से समझाऊं तो कुछ ऐसे समझिए। लॉकडाउन के पहले कोरोना पॉजिटिव पेशेंट की संख्या 3.4 दिन में दोगुनी हो रही थी और लॉकडाउन के बाद ये संख्या 7.5 दिन में दोगुनी हो रही है। पिछले कुछ दिनों के आंकड़ों पर नजर डालें तो पॉजिटिव केस की संख्या लगातार कम होती दिख रही है। भारत में ठीक हुए मरीजों की संख्या 5,500 के करीब है। वहीं चीन और यूरोप के हालात पर नजर डाली जाए तो ये अंदेशा है कि जो लोग ठीक हो चुके हैं उन्हें दोबारा संक्रमण हो सकता है, क्योंकि इसकी बात की अभी कोई पुष्टि नहीं हुई है। संक्रमित हुए लोगों में इस वायरस से लड़ने की इम्यूनिटी आ गई होगी, इसलिए अगर संक्रमण का दूसरा दौर शुरू होता है तो भी पूरे देश पर यह खतरा मंडराएगा।
पिछले दिनों आईआईएससी और टीआईएफआर के कुछ स्टडी पेपर्स के मुताबिक आने वाले दिनों तक आइसोलेशन, क्वारंटाइन और सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियम जारी रहेंगे। वैज्ञानिकों की माने तो संक्रमण फैलने का दूसरा दौर कई सिचुएशंस पर निर्भर करेगा। टाइम निकल जाने के साथ इसमें चेंजेस भी आ सकते हैं। दूसरा दौर शुरू ना हो, एक बार फिर संक्रमित की संख्या ना बढ़े, इसके लिए उपाय यही है कि शुरुआती लक्षणों के दिखने पर आप डॉक्टर से संपर्क करें और उचित मेडिकल हेल्प लें। अभी हम लोग लॉकडाउन के दौर में हैं। इस वक्त में हम कोरोना वायरस के दूसरे दौर से निपटने के लिए भरपूर तैयारियां कर सकते हैं, जिनमें क्वारंटाइन और आइसोलेशन की जानकारी, साफ सफाई के बेहतर तौर तरीके और नई वैक्सीन की तलाश जैसे काम शामिल है। लॉकडाउन कब खुलेगा ये निश्चित नहीं, लेकिन इस वायरस से बचना ही इसका बचाव है। इसलिए घरों में रहें और सुरक्षित रहें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.